कॉन्स्टिट्यूशनल डेफिनेशन ये है, व्यूअर्स के लिए बता रहा हूँ, धारा तीन सौ छप्पन कहते हैं हमारे संविधान में, जब राष्ट्रपति शासन लगाने का अधिकार राष्ट्रपति को है, ये राष्ट्रपति लगाती है, शासन लगाते हैं। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन लगाने का अधिकार देता है यदि राष्ट्रपति इस बात इस बात से आश्वस्त है कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि राज्य सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुरूप नहीं चल सकती।
हाँ, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन राष्ट्रपति गृह मंत्रालय या केंद्र सरकार की संस्तुति पर लगाते हैं।
कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन।
कैबिनेट को फैसला लेना पड़ता।
हाँ, कैबिनेट का फैसला होता है, राष्ट्रपति अपने आप ये फैसला नहीं ले सकते।
नहीं नहीं, सही बात है, वो तो वो तो सरकारी
वो तो ऑपरेटिव प्रोसीजर है वो तो बस।
ठीक है, जिस तरह की व्यवस्था है उस उसमें जो है, तो इसीलिए कह रहे हैं ये फैसला सेंट्रल गवर्नमेंट को करना है कि ये स्थिति बनी है कि नहीं, इस पर हमेशा डिबेट होगा। आप एक भी उदाहरण नहीं बता सकते हैं तीन सौ छप्पन के इस्तेमाल का जिसमें विवाद ना हो। जिसने लगाया उसके हिसाब से कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हो गया था, जिन पर लगा उनके हिसाब से नहीं हुआ था।
आपके हिसाब से क्या स्थिति है?
मेरे हिसाब से सबसे फिट केस है इस समय पश्चिम बंगाल में तीन सौ छप्पन लगाने का। इस समय अगर केंद्र सरकार लगाती है तो जनरल पब्लिक सिंपैथी उसके साथ होगी। लोग जनता चाहती है ये जाएं बंगाल से बाहर और ज्यादा।
आप कह रहे हैं जनता चाहती है जाएं,
जिस तरह की हिंसा हो रही है, आप किसी प्रदेश में बताइए, कोई एक उदाहरण बताइए कि जीतने वाली पार्टी जो प्रचंड बहुमत से जीत कर आई हो वो हिंसा कर रही हो और सरकार हिंसा करने वालों को प्रोटेक्ट कर रही हो।
बिल्कुल, और जस्ट जीतने के जस्ट बाद
लॉ एंड ऑर्डर का इससे बुरा उदाहरण और क्या हो सकता है?
लेकिन वो तो इतिहास, वो तो पास्ट हो गया ना, वो तो इक्कीस हो गया।
पास्ट हो गया, लेकिन वो लगातार उस तरह की घटनाएं हो रही हैं और अगले चुनाव में नहीं होंगी इसकी क्या गारंटी है? अब भाई स्थान, स्थानीय निकाय के पंचायत के चुनाव होने वाले हैं, फिर होगा वही। भाई लोकल बॉडी के इलेक्शन और पंचायत में तो पर्चा नहीं भरने दिया जाता, तो कौन सी डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं?
इससे कम कम विकट हालात में भी हमारे देश में राष्ट्रपति शासन लगे हैं।
बहुत बिना वजह लगे हैं।
बहुत कम
केंद्र सरकार को जो राज्य सरकार पसंद नहीं है, इसलिए सबसे बड़ा उदाहरण तो सतहत्तर का है।
उसको हटा
सतहत्तर और उसके बाद अस्सी। सतहत्तर में जो लगाया गया था वो उसकी वजह दूसरी थी। सतहत्तर में भी ग्यारह या बारह सरकार राज्य सरकार को सरकारों को बर्खास्त किया था जनता पार्टी ने। उसकी वजह यह थी कि वो एक साल उनका कार्यकाल इमरजेंसी में बढ़ा दिया गया था, अपने निर्वाचित कार्यकाल का पांच साल पूरा कर चुके थे, तो वो वो एक एक उस प्रावधान को रद्द कर दिया था जनता पार्टी ने।
अच्छा, तो इनको लगा कि ये वॉइड हो गई हैं,
तो ये हुआ कि भाई इनके इनका कार्यकाल तो खत्म हो गया, ऐसे ही चुनाव हो सकता है। तो ये हुआ किसी कोई जो कोर्ट में चला जाएगा, स्टे मिल जाएगा, तो वो सीधे बर्खास्त कर दो।
पहले बर्खास्त कर दो
इंदिरा गांधी आई उन्नीस सौ अस्सी में, बारह राज्य सरकारें बर्खास्त कर दी, कहा ये लोकसभा चुनाव हार गए हैं, ये पार्टी हार गई है, इसलिए सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं।
यूं ही।
अब ये हाँ यहाँ एक नहीं बारह सरकारें, नाइनटीन नाइन्टी टू की बात कर लीजिए,
तब कोई कोर्ट में नहीं जाता था क्या प्रतीक जी?
हैं,
तब कोई कोर्ट में नहीं जाता था क्या, या फिर कोर्ट?
वो कोर्ट में गए, उसी लिए वो सरकारिया कमीशन और उसके बाद जो फैसला
हाँ जी,
नहीं नहीं, मैं पढ़ रहा था एक शायद मेरी रिसर्च में था कि एक टाइम तक, एक टाइम तक हमारे यहाँ ये भी था
आया सुप्रीम कोर्ट का।
और बोम्मई जजमेंट
कि राष्ट्रपति,
जब तक बोमई
का,
राष्ट्रपति
जजमेंट नहीं आया था।
बोम्मई जजमेंट,
शासन को आप चैलेंज भी नहीं कर सकते थे पहले कोर्ट में।
हाँ, बोमई जजमेंट तक शायद ऐसा हुआ,
हाँ
बोम्मई जजमेंट
मतलब बॉम्बे जजमेंट ने तो कुछ उसमें कंडीशंस दे दिए ना,
हम्म
कंडीशन दे दिया।
थोड़ा मुश्किल कर दिया उसको हटाना।
आप यूँ ही नहीं लगा सकते
हाँ
नहीं नहीं,
राष्ट्रपति शासन।
और राम मंदिर के बाद,
है
तो नहीं नहीं, राम मंदिर के बाद, अरे मतलब उन्नीस सौ छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के बाद आप उत्तर प्रदेश की सरकार आपने बर्खास्त की, ये समझ
बाबरी मस्जिद ढांचा गिरने के बाद,
तीन
में आता।
चलो एक बार, हाँ, हिमाचल,
तीन भाजपा सरकार।
उसके अलावा हिमाचल, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उनका क्या, उनकी क्या वजह थी?
राजस्थान, मध्य प्रदेश, क्योंकि भाजपा की सरकार है,
सर इस वक्त mamata banerjee की पार्टी को क्या सच में डर है कि मोदी सरकार राष्ट्रपति शासन का विकल्प भी इस्तेमाल कर सकती है?
डर हो सकता है, लेकिन मुझे पॉलिटिकली ये डिसीजन लेना पड़ेगा केंद्र सरकार का, जिसने कहा, नहीं तो जो अपोजिशन अभी वहाँ पे यूनाइटेड है अगेंस्ट ममता, धारा तीन सौ छप्पन के बाद अब ये रहेगा कि नहीं रहेगा डाउटफुल है।
लेफ्ट वाले तो खुश होंगे, हाँ बिल्कुल हो जाएगा।
ये तो नेशनल इशू हो जाएगा, नेशनल इशू होगा,
हम्म।
कांग्रेस फिर ममता जी की तरफ हो जाएँगी।
तो अब यहाँ पे तो मोदी जी को झेलना पड़ेगा। अब ममता के जाएगा शिफ्ट हो जाएगा पूरा, हम भी
यू आर राइट, इशू अभी ममता है और
अभी ममता है,
ममता है,
राष्ट्रपति शासन लगते ही इशू मोदी हो जाएँगे।
तो 370 के बाद जैसे हुआ था वैसी स्थिति आ जाएगी।
इशू मोदी हो जाएगा वो, क्योंकि ये जो चल चलने दीजिए ना, इस तरह का प्रोटेस्ट होने दीजिए, और भी होना है ना प्रोटेस्ट। तीन तारीख का वामपंथी का है, तीसरा तीन सितंबर, काल तो अट्ठाईस अगस्त एक है। अट्ठाईस अगस्त क्या होता है उसके हिसाब से बाकी कार्यक्रम तय होगा पॉलिटिकल पार्टीज का। इसके बाद तीन तारीख का वामपंथी का है, उनका भी है सेम प्रोटेस्ट है। तो उस इस तरह का लगातार जो प्रोटेस्ट मैं जो कर रहा हूँ, असली चीज़ ये है कि प्रोटेस्ट के कारण प्रशासन ठप पड़ जाएगा, काम नहीं कर पाएगा। एक लेमडक इतना मेजोरिटी के बावजूद बुद्धदेव भट्टाचार्य सरकार लेमडक हो गया था, दो तिहाई मेजोरिटी था, दो सौ बत्तीस।
रोज यही सब, रोज यही सब। लेकिन सर तब इस मुद्दे बहुत सारे थे और mamata banerjee उस पूरे आंदोलन को सस्टेन किया उन्होंने।
तो यहाँ नहीं, इस बार तो सारे अपोजिशन ही कर रहे हैं ना, अपोजिशन तो कोई सपोर्ट तो नहीं कर रहा है mamata banerjee को,
हम्म
नहीं, डिवाइडेड है।
लेकिन अलग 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 तरीके से कर रहा है। इशू एक है लेकिन तरीका, रास्ता अलग अलग है।
नहीं नहीं, मुश्किल ये है, देखिए सीपीएम की मुश्किल ये है कि अगर इस आंदोलन का सब जो है विरोध नहीं करते हैं तो माना जाएगा कि आप mamata banerjee की सरकार के साथ हैं, जो आरोपी हैं उनके साथ हैं, और अगर समर्थन करते हैं उसकी वजह से ममता सरकार के खिलाफ माहौल बनता है तो उनको यह लगता है कि इसका फायदा बीजेपी उठा लेगी।
अभी ना हम्म
हम्म
नंबर दो की स्थिति में बीजेपी है, उसको फायदा मिल जाएगा। और जो mamata banerjee लगातार चला रही हैं राम और बाम, वो कह रही हैं कि ये दोनों मिले हुए हैं। चुनाव में भी, लोकसभा चुनाव में भी कहा कि जो है कांग्रेस और लेफ्ट को वोट देने का फायदा नहीं है, ये दरअसल बीजेपी से मिले हुए हैं अंदर से।
हम्म
तो सीपीएम के सामने बड़ी मुश्किल है। इस तरह की मुश्किल मुझे जो याद आ रहा है एक एक घटना वो उन्नीस सौ चौहत्तर की है, जब जेपी का मूवमेंट शुरू हुआ। तो सीपीएम ने उस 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 आंदोलन में जो है आरएसएस और जनसंघ, उस समय बीजेपी नहीं बनी थी, जनसंघ शामिल थे। तो सीपीएम वालों ने संदेश भिजवाया जेपी के पास कि अगर आरएसएस और जनसंघ शामिल होंगे इस आंदोलन में तो हम नहीं होंगे। जेपी ने सार्वजनिक रूप से बयान दिया, कहा कि ऐसा संदेश मिला है तो जनसंघ और बीजेपी, जनसंघ और आरएसएस के लोग तो शामिल हो चुके हैं, आप अपने
आप देख लीजिए,
आप बताइए।
बारे में तय कर लीजिए।
अपने बारे में देख लीजिए।
तो आखिर में सीपीएम को शामिल होना पड़ा।
और कांग्रेस?
कलकत्ता ब्रिगेड परेड ग्राउंड में वाजपेयी के साथ इकट्ठा ज्योति बाबू हाथ उठा के इकट्ठा मीटिंग
कांग्रेस कांग्रेस के खिलाफ ही आंदोलन।
नहीं नहीं, आप इसमें आपने बोला लेफ्ट की मजबूरी है, कैच ट्वेंटी टू, करें तो फंसे, नहीं करें तो फंसे
किया। हम्म।
हम्म।
सपोर्ट भी कांग्रेस के लिए।
कांग्रेस की भी वही हालत है। कांग्रेस के लिए भी mamata banerjee का समर्थन करना भी मुश्किल है, विरोध करना भी मुश्किल है। हाँ। विरोध करने का मतलब आप बीजेपी के साथ खड़े हो गए।